तो यह देखिए हमारा आज का टोपिक है करीकुलम एज एफ प्रोसेस प्रोड़क्ट पाठ्थे करम एक उत्पाद के रूप यह भी जो हमारा था पाठ्थे करम डवलप्मेंट था करीकुलम एज प्रोसेस करीकुलम एज प्रोड़क्ट प्रोड़क्ट तो वह आपको समझ में आया था कल वाला कॉस्कन भाठ्थे एक बार और समझाती हैं अच्छे से आवाज नहीं आ रही थी कर दो पाठ्थे करम का जो विकास है पाठ्थे करम डवलप्मेंट है उसके दो पार्ट होते हैं प्रीकुलम एज प्रोसेस प्रोड़क्ट ठीक है यह मैंने आपके उन बारा कोस्टन जो इन्पोटन कोस्टन हैं उनमें भी हैं यह दोनों ही यह आपको अच्छे से स्क्यार करने हैं तो इन में जार्ट हैं हैं जी बोलिये हैं चार नंबर में पिल्कुल पिल्कुल चार नंबर में ठीक हैं करीकुलम के आप क्या समझते हैं करीकुलम के इन दोनों के बारे में पूछ लिया जाता है तो आप सोला की इनको त्यार करके जलो करीकुलम एज प्रोसेस क्या है कि जिसका निर्मान हो चुका है यह दोनों ही आज हम देख लेते हैं आप आज अज से कर लो कोई बाद नहीं कल नहीं हो पाया तो आपको सुनाई नहीं दे रहा था तो दुबारा से करवा रहते हैं इनमें ज्यादा डिफ्रेंस है नहीं ठीक है यह दो पार्ट है वही प्रोसेस और डवलप्मेंट के पार्ट है प्रोसेस और प्रोसेस के बारे ने थोड़ा हाथ देख लेते हैं कि पाठ्थे करम प्रक्रिया में पाठ्थे करम विकास मतलब जिसका विकास हो चुका है पहले से हमने जाना था कि इसका निर्मान के आधार जाने थे तो उसकी क्या है प्रक्रिया पाठ्थे करम की प्रक्रिया है मतलब आगे उसको ही बढ़ाया जाता है फिर क्या है यह एक विकास की प्रोस कोई आपको सिर्फ बता रहे हुं सिर्फ माफ को बता रहे हूं आपको सच बोलना चाहिए कि आपके लिए सथान्तिक ज्यान आप सच बोल रहे हैं तो यह आपके लिए कौन सा ग्यान है इस ग्यान को उस नोलेज को अप्लाई कर लिया तो आपके लिए वो क्या हो गया प्रेक्टिकल नोलिज होगी यह साथ-साथ हम करते जाएंगे इसमें फिर हम क्या जान रहे हैं यहां पर यह देखेंगे प्रोसेस में कौन पढ़ाएगा कैसे पढ़ाएगा कैसे मतलब टीचर कैसे होंगे उनकी क्वालिफिकेशन कैसी होंगी वो पढ़ाने के लिए कैसी टेक्निक्स मतलब यूज करेंगे सेधान्तिक तरीके से पढ़ाएंगे या वहारिक तरीके से पढ स्लेबस बच्चा सिक्षार्थी देखो भई आप म्यूट कर लिया करो आपको कोई डाउट हो तो आप पूर्ट करके पूर्ट करते हो वरना आपको भी देखो वह हो जाती है प्रोब्लम और मुझेगी तो अगर यही तीनों चीज हमारी सही नहीं होगी पढ़ाने वाला सही ह तो इन से क्या होगा सब एक दूसरे पर को प्रभावीत करेंगे डालेंगे तो यहां पर करी कुलम का विकास किया जाता है तो समाज को समाज को हमुदाय को और बालक की इन चीजों को ज्यान में रखा जता है बताओ जल्दी ऐसे नहीं भी तुम बताते हो ने बताओ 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 और किंसे जो पर धियान में रखा जाता है अंकीत अवशक्ता अवशक्ता बड़े वेवकू हो गई तो और क्याकिन चीजो को ध्यान में रखा जाता है बिल्कुल चुपो जाते कहीं तो बिल्कुल जो म्यूट नहीं है वो भी म्यूट कर लेते हैं खुझ को कुछ पूछ लेते तो बच्चे की आवशक्ताओं को ध्यान में रखा जाता है उनके उनकी रूचियों को ध्यान में रखा जाता है ठीक है इसको करीकुलम का विकास करते टाइम इसको आगे बढ़ाते टाइम फिर क्या होता है कि यह सिक्षा में प्रग्रती का मतलब एक सिस्टेमैटिक तरीका है जो मैं आपको बता चुकी हूँ जिससे की क्या देखना है में सिक्षा में एक सकारात्मक्व परिवतन आज के एक पोजीटिव चेंज हो एसा करीकुलम हमारा होना में आ सबर्भाय है रहे हमारे आसफार जो यों और होनी चाहिए और करीकुलम एसा ही वहीं जैसे समाजमें बदलाव हो रहे हैं वैसे वैसे हमारे आप्ड है काल में छहीं खजाए धीत घ्रमोन करेंगे रहे हैं कंए रहे हैं Benefit और कोई कोई बहुत क्रीटीड में आसान नहीं है होना चाहिए जिसमें हमारी आवस्यक्ता को ध्यान में रखा गया हो हमारी रूच्शो का ध्यान रखा गया हूँ हमारे संसार में हो रहे बदलाव है कि अपडेट किया गया हुआ हूँ यह नहीं कि पीछे वाला ही पर्टेकरम हमारा चल रहा है अब बच्चा कैसे सीखना चाहता है उस चीज़ को ध्यान में रखा गया हूँ ठीक है ऐसा होना चाहिए यह परिवर्तन हो रहे हैं तो हम मान सकते हैं आपस्टीटिव चैंज हो रहे हैं हमारे इतमे पांठाद 1 फिर क्या होना चीजिए एक दूसरा स्टेप क्या आपता है प्रोसस के बारे में बता रहे हैं मिया पर बात इंडूसरा स्टेप क्या पर सिच्थमे आनालाईजेश जो मैंने आपको बताया था कि आपसमें गटाये थोड़ा को जुशन अनला था कि इस तील का विस्टिलेशन करना जाहिए अब कुछ दिहां में आया था इसमें क्या बताया था कुछ ने दिया होगा कल भी हमारा करिक्लम होना चाहिए वो सिच्वेशन के हिसाब से होना चाहिए अभी पहले वाला करिक्लम अगर अभी के वच्छे को पढ़ाएंगे तो वो उनके लिए वनिफेशन नहीं हो बिल्कुल यह चिज़ को हमने मैंने जो आपको अभी तक बताई है उसके अकॉर्डिंग आ सप्षिते आरे हमने कि हमारे स्कूल है उनकी सिट्यूएशन का एनलाईज करना चाहिए उनको देखना चाहिए कि वहां पे जो करीकूलम चल रहा है उसका कितना इफेक्ट पढ़ रहा है पाठ्ठायकरम का विकास करने से पहले हमें सरवे के माध्धम से पहले स्कूल में जो हो रहा है उसका पता लगा ना चीए उनके बारे में जानना चाहिए ठीक है? स्कूल का इंफरास्ट्रक्टर कैसा है? बच्चों की रूचिया कैसी है? एक्टिविटीज कैसी करवाई जा और वहां का पाठ्धियकरम कैसा है और अप्लाय किया जा रहा है उनका सिच्राइब कितना परभाब रहा है कितने वह दवल्फ हो रहे हैं इस तो एक पाठ्धियकरम का विकास नहीं कर सकते हैं और यह क्या है? सरवे के माध्यम से करेंगे हम समझ में आए इतनी बात? यस मैम कल वाले में और आज वाले में ज़्यादा धिश्रिफ्रेंस नीए फिर भी हमें पिछे वाला अच्छे से समझ के फिर ही आगे जाना चाहिए पिर क्या है स्थीति इसलेशन में ध्यान में रखने हैं फिर बात से क्या होती कि हमारी जो सिटुएशन एनलाइज हम कर रहे हैं वहाँ पे हम किन-किन बातों को ध्यान में रखेंगे कि कहां समझ्ष है अगर हमें जो जो मैंने अब भी बताया था पॉजिटिव मतलब वो नहीं लग रहा रिपांज नहीं मिल रहा पॉजिटिव परिवरतल मतलब इस्पारात्मक परिवरतल पॉजिटिव चेंज नहीं हो रहा तो हमें यहां पे देखना है कि भी बच्चा सीथ नहीं रहा है कोई परगी नहीं पड़ रहा तो यहां पे हमें कि इना चुन को भूण से कहा समश्या है उनका उनके मतलब सोल्यूषिन हो सकते हैं कहां-कहां क्या-क्या बदलाव कर सकते हैं करेंगे तो पहले हमने स्टितिक का विचलेशन करेंगे तो पहले हमने स्टितिक आविशलेशन अप्जेशन किया, सर्वे के माज़ां से स्कूलों में सर्वे करवाए गए, कि क्या-क्तिविटी हो रही हैं, उनके क्या फायदे मिल रहे हैं, इफेक्टिव है भी या नहीं, ठीका एफेक्टिव नहीं है, तो वो क्यों है, लीस्ते एक ऐस्ट करवाई, फिर हमने देखा कि ह पर वो नहीं हो रहा है। परेशानी से उनके बारे में जानना था। फिर हमारा व्यक्तिव यह था, हमारा यह व्यक्तिव था, गारा धाया। जो हमारा भलाई कर रहे थे यहां पे प्रीकुलम वहां के बच्चों के व्यभार में कितना बदला हुआया और वो बदला क्या था पोजिटिव था या नेगेटिव था स्कारात्मक्ता या तकारात्मक्ता ठीक है जो गोर्ट हमारे जो जो अब तक बतारी हुआ तक बतारी हुआ वो तक बतारी हुआ था वाज साफ ने पी इसलिए वो पने पेडिया पे शोओने की आज का टॉपी कभी मैं करवांगी तोड़ा पास जल्दी जल्दी बतारी हुआ है कि यह था दाए वजे फिल सेकेंड पेपर का क्लास है क्या वांजी इसके बारे में सुन लो ठोड़ा सा प्रोड़क्ट एज प्रोड़क्ट एज तो भाग होते हैं डवलपमेंट के जो हमारा करीड उलंड डवलपमेंट के दौ बाग होते प्रोसेस और प्रोड़क्ट अगर जब हम कुछ सीख लेते हो तो वहीं पर हमारे बैबार में परिवर्तन आता अगर नहीं सीखते तो उसका कोई फरक नहीं पड़ता बच्चो का अनुभव देखेंगे पाठ्यकर विकास का जो उदेश्य रखा गया है ध्यापकों को भी ठीक है हमने भी स्थिती को जान मोटीबेट करना चाहिए था ठीक है जिससे की बच्चों को भी एक डारेक्शन मिल्स के जो उनके एम्स थे जो देश्य थे उनको एक दिश्या पराप्त हो सके ठीक है यह था हमारा फिर लास्ट में क्या है कि फिर वो देखना था कि क्रिया करमबद तरीके से हमें सब अukरिया मतलब डंट के ढरान तक है प्रोसेस के जो और यह था है कि उनको जानना एक उनके टन एप प्रिणाम हमारे सामने यह थिक इतना यह होता है सब्सें 2 जय को चैंँ होते है चाल ना जिए इतना ही होता है अगलिसकों स्टितियों का इनलाइज करना एम्स को जानना कहां कहां प्रोब्लम आ रही है बच्चों के अनुभो को जानना, थीक है, इतना ही होता है, ठिर दूसरा हमारी यह है पहला पार, मैंसा कर्कुलम आगज बुड़लोप्मेंट रही है प्रोडक्त मैं मैं बो ना कर आप पीडियोप भी नहीं मिला मुझे थोड़ा सब रिवाइज करने का मौकल नहीं मिलता है इस नहीं देख लेना जो मैंने आपको बताया उन्हें तो जो देख लेना जो डवलप है डवलप किसका है जुसका निर्मान हो चुका है उसका ही डवलप होता है फिर डवलप की दो मतलब क्या है प्रक्रियाएं है प्रोसस और प्रोडक्ट ठीक है प्रीकूलम एज प्रोडक्ट लेंदी दिया हुआ है मैं अब अब को बताया है यह जी मैं तो थोड़ा सा न मैं वह आप गूगल क्लास्ट्रूम पे डाल दो मैं देखती हूँ जो मैंने अब आपको बताया है तो वह मैं लिख दूगी खुदी आपको लिखोगे निकार मैं खुदी लिखके वह अप्लोड गर दूए ठीक है खुश अब हम लोगों को रिवीजन करने में असान नहीं हो जाएगी मैं अदरवाइस फिर तो बुक बहुत जादा लिंदी हो जाता है बस यही तीन-चार पॉइंट थे इसके संगठन मतलब सिच्वेशन एनलाइज एम्स गोल्स एंड ओब्जेक्टिव संगठन करम बदता कि जैसे जैसे हमने उसका प्रोसस को आगे बढ़ाया तो उसमें हमने क्या क्या बदलाव कि ध्यान में रखते हूं के पाठ्य करम को संगठित करना है कोई एक्टिविटी है उसका क्या परी स्टेप है तो लेंकर में यह देखना पाठ्य करम में जो बदलाव किये गए तो किस हद तक सफल हुए ऐसा हुए जो हमारे उदेश है थे वह हमें प्राप्त हो पाए भी या नहीं ठीक है तो आज हम जान लेंगे इसमें भी कोई अलग नहीं है यह भी वैसा ही है मिलता चुलता ही है तो आज हम जानेंगे जल्दी से कंप्लीट करते हैं इसको प्रीकुलम एजे प्रोडक्ट यह देखिए पाठ्य करम एक उत्पाद के रूप में पढ़न कीचिए इसलिए मैं आपको बता जिते हैं दुबारा बना कर डालते हूं हम यह आपे देखना मैं बताई रहते हूं यह दुबारा बनाकर फिर वहां आपको ग्रुप में डालते हूं यह कटिंगी है कि क्या होता है कि हमने अभी यह जाना पाठ्य करम सिख्षा का मुख्य तत्व है यह जान लिया हलो माज आ रही आपको यह मैं मारी है यह जाना पाठ्य करम क्या है शिख्षा का मुख्य तत्व है बहुत व्यापक है बहुत ज़्यादा स्कोप है ठीक है इंपर प्रफ्टे कर दूब्स होई नहीं सब्सक्राइए इक आपको एक उनका मतलब हैं आपको एक मोटी की बुक्पकरा दी जाए उसमे ना कोई यूनिट बनी हुई है ना कोई अलग से बताया गया ही इतना इस इनिट में आएगा इतना इस तो क्या आप उसको पढ़ता होगे इंट्रस्ट लिए नहीं ले पाओगे फिर क्या है टीचिंग और लर्निंग में जो भी इनवोल्व होते हैं जो भी चीजे बच्चे क को शीखना कैसे है बच्चे को अपने आपको आगे दवलब कैसे करना है वो सारी चीजे किसमें इंक्लूड होती है किसमें इंक्लूड होती है बताओ करिकुलम में हमारे सारी वो ही चीजें इंक्लूड होती है ठीक है प्रोड़क्त का क्या मतलब है कि एक प्रोड़क्त का इस प्रोड़क्त से डूटेड आपको जो इसमें चाहिए है वो सारी कुविया इसके अंदर मीले फिक है वालोत कोई भी ब्रोड़क्त लगा लो खाने पीने का लगा लो है कुछ भी यहां पर कहा है इसके अंदर आपको जो चाहिए आपको अपने बच्चे का जैसा बनाना है हम क्या देखते हैं भी बच्चा एक्टीव भी हो खेल भी सके मतलब ऐसी एक्टीविटी भी शामिल होनी चाहिए ठीक है और सिर्फ यही ना हो क जिए प्रोड़क्ट इसे प्रोड़क्टी इसमें सबसे पहले किसको महतव दिया जाता है लिखित रिटर्न एग्जाम को ठीक है उन में सब सीखने के सभी तरीकों की बजाए मतलब कि बच्चा इन वीडियों से सीखता है उनको नहीं रिटर्न एग्जाम से यह पता लगाया जबता है कि हमारे इस प्रोड़क्त हां जी है और ये सभी ये पता लगाया जाती है ये सभी इन्फॉरमेशन हमें जो बचानने करना हमारा प्रोड़क्त बच्ट क्या था हमारा पठागरम था उसमें जो जो खूबिया थी वह यहीं से पता उनसे ही पता चलती है स्कूल से ही उसके अंदर क्या क्या खूबिया थी जिससे की कि यह देखें में चैppen और मिकिश्चा हूंतिसन मतलब औ 충ेख अंड इस पता चलते हैं हमारे आंक करी को लम में कितने ही खूबियां थे